एक सब्द आपना सुना होगा खास तोर से जो कवीरपन्थी लोग हैं उनमें बहुत सारे लोग मौथेरा हैं मौथेरा कई वार ऐसा आभास देता है कि जैसे ये कहता है ये तो बड़ा मौथेरा है पुराने जो लोग हैं वो किसी बहुत ज़्यादा बच्चा बड़ा चंचल हो बहुत ज़्यादा वाक्चातु हो बहुत ज़्यादा बाचित करता हो दिमाग से तेज हो या किसी की ना सुनता हो बहुत सारी बाते काड़ता हो अपने तर्क से तो सो कहते हैं ये तो बड़ा म जाते हैं कि लोग लिखते हैं जो लूग जानते हैं वो समझते हैं आपने अगर पालि-पड़ी हो या पालि देखें द्यान से तो ऐक ه scrd आता है जिसको बोलते हैं मत्ह माने होता है कि जैसे आर्टे में आपने पानी डाल दिया और अपने मिलाया तो उसको कहते हैं मत्हना या mix करना या उसे मिलाना ये मतना हो गया और पाली में कहते हैं मत्ती यानि कि मत्ता है अगर उसको मत्ता है यानि mix करता है तो उसको बोलते हैं मत्ती और मत्तक बोलते हैं जो मस्तक होता है यानि कि जो forehead होता है जैसे मेरा ये forehead है इसको बोलते है मत्थक या मस्थक एक सब्द और आता है जिसको बोलते है मत्लू मत्लू लू के बाद में आधा ने लगता है आधा डे लगता है बेसिकली तो मत्लू मत्लू का मतलब है दिमाग या ब्रेन ये सब्द क्यों बोलने में बड़ा आप मत्रयो मत्थक को, मत्थक का मतलब है अपने मस्टिक्स को मत्रयो, मत्लू को मत्रयो, मत्लू का मतलब है दिमाग को मत्रयो, और जो जहां आप मत्रयो उस जगेव को मौथेरा बोलते हैं, या वहां के लोगों को मौथेरा बोलते हैं, उस जगेव को मत्रा बोलते हैं, ये लगबग सारे सब्द जाचोके हैं। एक माथूर, एक मोथेरा और एक मत्वरा यह तीन सब्द बचे हुएं। और एक मत्थ बोलते हैं। मत्थ का बन गया मत््थु। पराने समय में ये मत्थु होता था जो मत्थ बन गया। यानि कि आपने दही को मथा और दही मथने के बाद जब उसका पानी निकाल दिया और उसमें से लौनी बहार निकाल दिया तो जो लौनी बची और जो मथा बची उसको बोला आपने मथ्थू यानि वेश्ट फैंक दिया आपने और जो सार रह गया उसका मथ्थू बोलते हैं ऐसे पुराने समय में जो लोग पढ़ने आते थे मत्वरा के अंदर, मत्वरा यूनिवस्टी के अंदर वहाँ जितने भी यूनिवस्टी में लोग पढ़ते थे वो आपस में एक दूसरे को मत्थ दे थे अपने मत्थक से यानि के मस्तिक से और मत्लू से यानि के दिमाग को मत्य थे और दिमाग मैंसे जो बेकार की चीज हैं जो राग द्यसे उनको निकाल देते थे और जो अच्छी चीज बसती थी उसको मत्थू बोलते थे इन मत्हों को बाद में मौथेरा बोला गया और मत्हुरा नाम वहां से पड़ा हुआ है ये मत्हुरा के अंदर एक National Museum है एक राष्टे संग्राले है अगर आप उस राष्टे संग्राले में जाएंगे तो आप वहां पाएंगे कि वहां बुद्ध की यूनिवस्टी के समय की जो बुद्ध के बाद यूनिवस्टी बनी जो वहां महातेराओं ने बनाई वो यूनिवस्टी में बहुत सारी बुद्ध की स्टेचू हां रखी हुई है आज भी मत्हरा में अगर कहीं कोई जगे खोदते हैं तो वहाँ पर बुद्ध की स्टेचू निकलती हैं। बताते हैं जो चीनी यात्री आये थे, उनके वर्णन है कि वहाँ पे बहुत धोंकी, बहुत सारे छोटे मोटे स्कूल और यूनिवस्टिया थी हैं। बात में लोगों ने, चूंकि वहाँ पत्थर मिलता है, तो पत्थर पे कलावे करके भगवान बुद्ध की मोर्तियां बना ली। क्योंकि मोर्ति का पचलन भगवान बुद्ध ने तो स्टार्ट किया नहीं, आरंब किया नहीं, उसके बाद में उनकी अनुईयायों ने, और जो उनसे बहुत ज़्यादा प्यार में पड़ गए, उनकी बातों को भूलके उनकी भक्ती करने लगे, उन्होंने वो मोर्तियां महां बनाई हैं। मगर वो मोर्तियां बहुत सारी संग्रहले में रखी हुई हैं। मैं आपको यहां संग्रहले के कुछ फोटो दिखा रहा हूँ, वो आप दे देखिए और कभी जाएं तो संग्रहले को जरूर देखिए। क्योंकि मत्रा पूरा का पूरा चेतर भगवान बुद्ध की सिक्षाओं का सबसे बड़ा केंदर दिली के आसपास में रहा है। क्योंकि वो यमना के किनारे है और यमना के पास में बसा हुआ है। वहां भिक्कू और सिक्षा खाना पानी बहुत अच्छा मिलता था, उपासक युपासिकागरी कारीन चारत्म ठंडेवे रहा है, उपास अनर oggi मरी ठेव कोई, दी जो हुए ठेवान अले प निदोकId तो इसे जिवनभभे पिड़ा है। और लोगों ने उसकी इसमती में कोई इस्तूब बना दिया है जो लिंग जैसे आकार का भी हो सकता है एक इस्तूब बना दिया है और वो काली माता के नाम से या चंडी माता के नाम से या चंडाल के नाम से जाना जाता है या पहचाना जाता है ये असूर दस्यू ये सारे सब मैंने आपको बताए है आप Team 22 की वीडियोज को देखते रहेंगे तो आपको सारे जो जितने भी सद्ध हैं उनके अर्थ लगातार मिलते रहेंगे मत्रा का बहुत अच्छा है मत्रा आप जाईए वहाँ जाके देए किसे किस समय यूनिवर्स्टिया चलती थी प्केसे किसाइएएँ यूनिवर्स्टी जैंगे कि क्म जूनिवर्स प्रेंगे कि झाल शेंगे किसनी आपको झाल झाल